Hello students, I am Sadhana Kumari from Mahatma Gandhi Shikshan Sansthan, Darbhanga, वर्ग चतुर्थ विषय Sanskrit. बच्चों, आज मैं आपका Chapter-17, जिसका कि शीर्षक है Pandit Jawahar Lal Nehru। आज मैं पढ़कर इसे आपके, आपका Chapter-17, जिसका कि शीर्षक Pandit Jawahar Lal Nehru है, उसे मैं आप सभी बच्चों को पढ़कर इसके हिंदी अर्थ के साथ बताऊंगी। तो आइए देखते हैं आपका Chapter-17। बच्चों, आपका Chapter-17, जिसका कि शीर्षक Pandit Jawahar Lal Nehru है। यहाँ पर Pandit Jawahar Lal Nehru के विषय में बताया गया है, जिससे कि मैं जिस वाक्य, जो वाक्य की Sanskrit में है, तो इन्हें मैं पढ़कर इसके हिंदी अर्थ के साथ आपको बताऊंगी। बच्चों, यहाँ पर जितने भी Sanskrit के वाक्य हैं उसे पढ़कर इसके हिंदी अर्थ के साथ मैं आपको बताऊंगी। यहाँ पर Pandit Jawahar Lal Nehru के विषय में दिया गया है। इयं भारत भूमि, भूमि धन्य अस्ति, यह भारत भूमि धन्य है। अत्र समय समय अनेकाः महापुरुषाः समुत्पन्नाः अभवन्। जहाँ समय समय पर, यहाँ जो है समय समय पर महापुरुष पैदा होते रहे हैं। श्री जवाहरलाल नेहरू एतादृशः एव एकः महापुरुषः आसीत्। श्री जवाहरलाल नेहरू ऐसे ही एक महापुरुष थे। सः परम देशभक्तः आसीत्, वह परम देशभक्त थे। तस्य जन्म अठारह सौ नवासी, नवासी ईस्वी वर्षे नवंबर मासस्य चतुर्दश दिनांके प्रयाग नगरी अभवत्। उनका जन्म जो है अठारह सौ नवासी ईस्वी में नवंबर महीने के चौदह तारीख को प्रयागराज में हुआ था। तस्य जनक श्री मोतीलाल नेहरू एक अधिवक्ता आसीत्। उनके पिता मोतीलाल नेहरू एक वकील थे। तस्य माता स्वरूप रानी अत्यंत धर्मपरायणा आसीत्। उनकी माता स्वरूप रानी अत्यंत धर्मपरायण थी। उनकी माता स्वरूप रानी बहुत ही धर्मपरायण स्त्री थी। आरंभे स पितुः संरक्षणे निर्देशने च विद्यारंभ विद्याभ्यासम अकरोत्। आरंभ में उन्होंने पिता के संरक्षण में तथा निर्देशन में अपनी पढ़ाई की। जवाहरलाल नेहरू उच्च शिक्षा ये आंग्ल देशम अगच्छत्। Pandit Jawahar Lal Nehru उच्च शिक्षा के लिए इंग्लैंड गए। तत्र स विविध शास्त्रम अपठत्, विधि शास्त्रम अपठत्। वहाँ उन्होंने कानून की पढ़ाई की। स भारते आगत्य पराधीनाया मातृभूमि रक्षणार्थं स्वाधीनता संग्रामे प्रवृत्त अभूत्। उन्होंने वो क्या किया, जब उन्होंने पढ़ाई समाप्त कर ली तो वहाँ से उन्होंने क्या किया, वे भारत आकर अपने पराधीन मातृभूमि की रक्षा के लिए स्वतंत्रता संग्राम में शामिल हो गए। स सर्व सुखानि अत्यजत, उन्होंने अपने सभी सुख का त्याग कर दिया। स गांधी महोदयेन चलिते सत्याग्रह सम्मिलितः अभवत्। उन्होंने महात्मा गांधी के, के सत्संग में आकर के जो सत्याग्रह चल रहा था उसमें सम्मिलित हो गए।
सत्याग्रह आंदोलन में शामिल हो गए। स भारतस्य ग्रामे ग्राम अगच्छत। वो भारत के जो है गांव-गांव में गए। स सर्वान् जनान् अबोधयत् येन जनाः स्वतंत्रतायाः प्राप्तये यत्नम् अकुर्वन्। उन्होंने क्या किया कि गांव-गांव में गए और सब लोगों को जागृत किया, जिससे लोगों ने स्वतंत्रता की प्राप्ति के लिए प्रयत्न किया। जना भारतस्य स्वतंत्रतायै उद्यता अभवन्। लोग भारत में स्वतंत्रता के लिए एकदम क्या हो गया, उद्यत हो गए कि मतलब मुझे स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए जो है सो तैयार हो गए। उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी वर्षे अयं कांग्रेस संस्थाया सभापति पदम अलंकृतवान्। उन्नीस सौ उनतीस में इन्होंने कांग्रेस की संस्था के सभापति पद को सुशोभित किया। सः बहुवारं कारागारम् अगच्छत्। उन्होंने वो बहुत बार जेल भी गए। अगच्छत्। अस्य महापुरुषस्य प्रयत्नैः भारत स्वतंत्रः अभवत्। इस महापुरुष के प्रयत्न से भारत स्वतंत्र हो गया। अयं भारतस्य प्रथम प्रथम प्रधानमंत्री अभवत् और ये भारत के प्रथम प्रधानमंत्री बन गए। इत्थं जवाहरलाल नेहरू महोदयस्य अखिल जीवनम एका विशाला कर्मभूमि अस्ति। इस प्रकार जवाहरलाल नेहरू महोदय का संपूर्ण जीवन एक विशाल कर्मभूमि है। सः राजनीतिपटुः शिक्षाविद विशिष्टो देशभक्त चिंतकश्च आसीत्। वे जो थे वह राजनीति में कुशल, शिक्षा शास्त्री, विशिष्ट देशभक्त तथा चिंतक थे। स बालकेभ्यः अत्यंत प्रिय आसीत्। वो बच्चों के बहुत ही प्रिय थे। उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी वर्षे मई मासस्य सप्तविंशे दिनांके तस्य जीवन लीला समाप्त अभवत्। और उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी के मई महीने की सत्ताईस तारीख को उनकी जीवन लीला समाप्त हो गई। यद्यपि श्री जवाहरलाल नेहरू महाभागस्य जन्मदिवसम् अस्माकं कृतज्ञो देशः बाल दिवस रूपेण मानयति। आज भी श्री जवाहरलाल नेहरू महोदय के जन्मदिन को हमारा कृतज्ञ देश बाल दिवस के रूप में मनाता है। भारतीय सदा तं देशभक्तं सादरं स्मर स्मरिष्यन्ति और भारतीय सदैव उस देशभक्त को आदरपूर्वक याद करते रहेंगे। इस प्रकार से जो आपका चैप्टर है सेवेंटीन Pandit Jawahar Lal Nehru, इसे पढ़कर मैंने इसके हिंदी अर्थ के साथ आपको बता दिया है। आप सभी बच्चे भी इसे अवश्य ही पढ़ेंगे।
बच्चों, अभी मैंने आपका Chapter-17, जिसका कि शीर्षक Pandit Jawahar Lal Nehru है, इसे पढ़कर मैंने आपको बता दिया है। आप सभी बच्चे भी इसे अवश्य ही पढ़ेंगे। आगे के कार्य को लेकर मैं फिर उपस्थित होंगी, तब तक के लिए धन्यवाद।